नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपको टीचर बनना है, शिक्षक बनना है, तो आपको जो है एजुकेशन का जो डिप्लोमा होता है या फिर यूँ कह लें कि जो बैचलर डिग्री होता है वो आपको करना पड़ता है। उसके बाद ही आप जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, परीक्षा होता है, उसको देकर जो है आप यहाँ पे टीचर बनने के लायक होते हैं। तो अभी जो है बिहार सरकार के द्वारा जो है एक बहुत बड़ी अपडेट निकाली गई है और अब कहा गया है कि बिहार में जो दो साल का बीएड का कोर्स चलता है उसको जो है अब यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा। तो इसके लिए जो है एक पर्टिकुलर ईयर भी रखे गए हैं कि कब तक जो है बंद कर दिए जाएंगे, साथ ही साथ जो है कब से लागू होगा और अब जो है बिहार में आप बीएड करना चाहते हैं तो कैसे कर पाएंगे, इसकी सभी जानकारी जो है इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि मेरे पास जो है एक पेपर का कटिंग है जो कि समाचार पत्रों के द्वारा जो है इसको जारी किया गया है। तो आप सभी जानते हैं कि बिहार में अगर आप बीएड करना चाहते हैं तो बीएड करने के लिए आपके पास जो है कम से कम ग्रेजुएशन का जो है डिग्री होना चाहिए। मीन्स अगर आपने बीए पास कर लिया है, बीएससी पास कर लिया है या फिर बीकॉम पास कर लिया है तो आप जो है बीएड कर सकते हैं, या फिर आपने पीजी भी किया हुआ है तो भी आप यहाँ पे बीएड कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे सरकार के द्वारा ये अपडेट आया हुआ है कि अब इसके बाद जो नया शिक्षा नीति यहाँ पे लागू हो रहा है तो उससे ये होगा कि अब जो है अब यहाँ पे आप दो साल का जो बीएड है वो नहीं कर पाएंगे, आपको जो है इंटीग्रेटेड जो बीएड होता है वो करना पड़ेगा। हम आपको समझाते हैं। देखिए देखिए आप सभी जानते हैं कि जो आपका ग्रेजुएशन होता है तीन साल का कोर्स होता है, तो अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो आपका जो है तीन साल ऐसे ही निकलता है और तीन साल के बाद जो है फिर दो साल का जो बीएड होता है वो आपको करना पड़ता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे बिहार सरकार का मानना ये है कि काफ़ी सारे जो बच्चे हैं ना उनका टाइम ज़्यादा बर्बाद होता है। हालांकि अभी भी इंटीग्रेटेड यहाँ पे जो बीएड है वो चलाए जाते हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इसका जो है फॉर्म यहाँ पे फिल भी हो रहा है, बारह जून तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड आप बीएड करना चाहते हैं डायरेक्ट इंटर के बाद तो तो अब जो है बिहार में इंटीग्रेटेड जो है जो बीएड है वो चलाए जाएंगे, जिसके माध्यम से आप जो है चार साल में जो अपना बीएड होता है उसको कंप्लीट कर पाएंगे। इसमें होगा क्या कि इंटर के बाद जो है डायरेक्ट आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक है, और अप्लाई करेंगे तो उसमें आपका प्रवेश परीक्षा होगा, प्रवेश परीक्षा में आपका सिलेक्शन होगा। उसके बाद आप बीएड के साथ साथ जो स्नातक होता है, जैसे कि आप बीएससी, बीए, बीकॉम और बीएड जो है साथ साथ में कर सकते हैं, आपको अलग अलग कोर्स करने की आवश्यकता नहीं होगी। और जो दो वर्ष का बीएड होता है उसको कम्प्लीटली यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा। तो ये जो है अपडेट है। साथ ही साथ आप सभी जानते हैं कि बिहार से आप बीएड करना चाहते हैं तो आपके पास जो है ज़्यादा कॉलेज का विकल्प नहीं रहता है, मतलब बहुत ही लिमिटेड कॉलेज है जो कि आपको बीएड का जो है यहाँ पे ऑप्शन देती है और बीएड आप उससे कर पाते हैं। लेकिन ये सिस्टम लागू होगा तो इससे क्या होगा कि बिहार में जो सामान्य यूनिवर्सिटी है ना उनको भी बीएड कराने का जो है मौका मिलेगा, मतलब कि वो भी रजिस्ट्रेशन करके अपना जो है बीएड यहाँ पे करवा सकती है। तो कहीं ना कहीं जो है बहुत ज़्यादा सहूलियत मिलेगी अगर आप भी बिहार से बीएड करना चाहते हैं तो साथ ही साथ आप बीएड कर पाएंगे और आपका जो है ज़्यादा समय भी बर्बाद नहीं होगा और आपको जो है आसानी भी हो जाएगा बीएड करने में। तो बहुत ही बढ़िया अपडेट है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और आपको हम बता दें कि इंटर के बाद जो है आप चाहें तो डीएलएड भी कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि डीएलएड के लिए भी इंटर के बाद ही अप्लाई होता है और बीएड जो इंटीग्रेटेड बीएड होता है उसके लिए भी आप इंटर के बाद ही यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि अगर आप इंटर के बाद चाहते हैं कि मुझे जो है शिक्षक लाइन में ही जाना है, मतलब मुझे टीचर ही बनना है, तो इंटीग्रेटेड जो बीएड होता है उसको आप करेंगे, जिसमें आपका समय बचेगा। क्योंकि काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है और जिनको टीचर लाइन में नहीं जाना भी होता है, फिर भी वो बीएड करते हैं, डीएड करते हैं और कहीं ना कहीं वो उस फील्ड में अच्छे नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस सब चीज़ों को जो है यहाँ पे बदलाव किया जा रहा है और ये जो है 2030 से पहले इसको लागू कर दिया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब कि अभी जो इस सेशन के लिए आप सभी जानते हैं कि फॉर्म यहाँ पे फिल किया गया है, जिसका अलॉटमेंट लेटर भी यहाँ पे जारी किया गया है। तो यहाँ पे ये सेशन चलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, लेकिन 2030 से पहले इसको कंप्लीटली जो है दो साल का जो बीएड है उसको बैन कर दिया जाएगा। केवल जो है चार साल का जो इंटीग्रेटेड बीएड है वही आप कर पाएंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहां तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।